सलमान खान ने एक बार फिर से फटकार लगाई है सलमान ने मनारा से कहा है कि कोई तुम destroys child नहीं हो और कब तक सिरफ हम देते जाए देते जाओ देते जाओ और तुम लेती जाओ लेती जाओ यानी कि ऐसा कौन सा रिश्टे में होता है जहां सिरफ सामने वाला देता जाए और एक लेता जाए तो ये बात जो है सल्मान ने साफ साफ कही है कि जो चीजे तुम कर रही हो वो बहुत ही जादा गलत है रिष्टे में सिरफ लेना नहीं होता है, कई बार देना भी होता है और इसी को लेकर अब सल्मान मनारा को फटकार लगाते नजर आए मैं आपको दिखाती हूँ, कि सल्मान ने साब कहा है मुनवर कि आपने आपको महान दिखाने की कोशिश कर रहे हो तुम तुम चाहते क्या हो, तुम अपना क्या दिखाना चाह रहे हो कि कुछ भी चीजे हो जाए तुमें फरक नहीं पड़ता क्या तो तुम कब बैक आउट होगे, तो साब बोले सल्मान ने आपको दिखाना है कि भाई मेरे में कितने पेशिंस है या आपका कोई एगो फ्रिफ चल रहा है कि एक दिन ये समझ जाएगी कि वो नल्ला है और मैं खरा हूँ, इसके दिमाग में कुछ नहीं आएगा ये खुद गेम खेर रही है तो अब सल्मान ने साफ साफ मुनावर से कहा है कि तुम बैक आउट कर लो जी हाँ बैक आउट करने की बाद जो है सल्मान खान करते नजर आ रही है तो आपको क्या लगता है कि यहाँ पर जिस तरीके से सल्मान बोल रहे है मनारा को कि भई तुमें क्या लगता है कि तुम जो भी करती जाओगी सब सही है कोई फरक नहीं पड़ेगा तो क्या यहाँ अब मनारा को पछली बार इस बात की फटकार पड़ी थी कि वो जिस तरीके से अपने सीनियस से बात करती है गलत है और अब यहाँ साफ साफ सल्मान यह बताना और कहना चाह रही है कि वो लोगों का इस्तमाल कर रही है आप क्या कहेंगे इस पर?